आज बनाएँगे मेथी की भाजी से पापड़ी। तो चलिए बनाते हैं। यहाँ मैंने मेथी की भाजी ली है, इसे साफ़ करके धो लिया है। यहाँ मैंने दो कप आटा लिया है। हम आटे से पापड़ी बनाएँगे। यहाँ मैंने मैदा नहीं लिया है। और एक कटोरी सूजी लेंगे। अब इसमें डालेंगे मेथी की भाजी, अजवाइन, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा नमक डालेंगे और एक बड़ा चम्मच तेल डालेंगे। अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। थोड़ा थोड़ा पानी डालकर हम इसे गूंध लेंगे। हम इसका मीडियम ही सॉफ्ट आटा बनाएँगे, टाइट आटा नहीं बनाएँगे। देखिए मैंने आटा लगा दिया है। हम इसे पाँच मिनट के लिए रेस्ट के लिए रखेंगे। देखिए पाँच मिनट हो गए हैं, अब हम इसकी पापड़ी बनाएँगे। इसकी एक बड़ी सी लोई बनाएँगे, इसे हम रोटी की तरह बेल लेंगे। अब इसके ऊपर थोड़ी सी तिल डाल देंगे। किसी भी कटोरी या ढक्कन से हम इसे काट लेंगे। यहाँ मैंने सारी पापड़ी बना के तैयार कर ली हैं। अब हम या फोक लेंगे या नाइफ लेंगे और इस तरीके से इसमें छेद कर लेंगे जिससे ये फूलेगी नहीं। अब इन्हें हम फ्राई कर लेंगे। अब पापड़ी को हम गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे और पापड़ी को मीडियम ही फ्लेम पर फ्राई करेंगे। देखिए मेथी पापड़ी बनके तैयार हो गई हैं। आप इसे papdi चाट बना के खाइए या चटनी के साथ खाइए। इसे आप आलू की सब्ज़ी के साथ खाइए। ये मेथी की पापड़ी खाने में बहुत अच्छी लगती है, तो आप भी ज़रूर ट्राई करें। आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें।